नीर्जा फेम डायरेक्टर संग फिल्म करने जा रहे कार्तिक आरियन जान ये इंसाइड डिटेल्स एक्टर कार्तिक आरियन ने कम समय में बॉलिवुड में अपनी अलग पहचान बना ली है उनकी कॉमिक टाइमिंग भी इतनी बेमिसाल है कि हर कोई उनकी तारीव करता नहीं ठकता लेकिन अब अपनी कॉमिक छवी को तोड़ने के लिए कार्तिक आरियन ने नीर्जा फेम डायरेक्टर राम मादवनी संग हाथ मिला लिया है वे एक फ्रिलर फिल्म पर काम करने जा रही है नीर्जा के डायरेक्टर के साथ काम करेंगे कार्तिक एक रेउज पोर्टल के मताबिक कार्तिक आरियन अपने नए प्रोजेक्टे के लिए काफी उच्साहित है वे जिस फिल्म के लिए costly राम माद्वनी संग हात मिला रहे हैं वो फिल्म कोरियन फिल्म से प्रेरित बताई जा रही है फिल्म में thriller और suspense की भरमार होने वाली है और कार्तिक को एक डम नए अंदाज में देखने का मुका मिलने वाला है खबरों के मताबिक कार्तिक ने इस फिल्म के लिए तुरंत हामी भर दी थी उन्हें कहानी काफी ज्यादा पसंद आ चुकी है फिल्म में कार्तिक संकिस एक ट्रेस को कास्ट किया जाएगा ये अभी साफ नहीं है लेकिन बताया जा रहा है इस फिल्म की शूटिंग इसी साल दिसंबर में शुरू हो जाएगी मालूम हो कि ये पहली बार है जब कार्तिक आरेन डायरेक्टर राम माधवनी संग काम कर रहे है राम ने नीर्जा के अलावा आर्या जैसी सुपर हेट वेब सीरीज भी बनाई है थ्रिलर और सस्पेंज बनाने में वे माहिर माने जाते हैं ऐसे अब जब उन्होंने अपने नए प्रोजेक्ट के लिए कार्तिक को साइन किया है तो सभी की उमीदे खासा बढ़ गई है कार्तिक को सीरियस रोल में देखने के लिए हर कोई बेसबर हो रहा है वैसे वक्र फ्रंट पर कार्तिक आर्यान इस समय फिल्म भूल भूलाई या दो पर काम कर रहे है कोरोना की वजए से फिल्म रिलीज को पोस्ट पोन किया गया था फिल्म को अगले साल रिलीज किया जा सकता है कार्तिक फिल्म दोस्ताना दो में भी नजर आने वाले है उस फिल्म को लेकर जबरदस्त बज क्रियेट हो चुका है